जय हिंद साथियों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे और बिल्कुल स्वस्थ होंगे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एसएससी जीडी की आप तैयारी कैसे करिएगा। आपको भी पता है कि एसएससी जीडी जिसकी वैकेंसी 24 नवंबर को आने वाली है, आपको 24 नवंबर से ऑनलाइन होना चालू हो जाएगा और इसका जो है फरवरी में एग्जामिनेशन का डेट भी आ गया है, 20 तारीख से आपको एग्जामिनेशन देखने को मिलेगा। तो यदि आज से ही हम लोग जोड़ें तो लगभग आपके पास मैक्सिमम चार मंथ है। चार मंथ में जो है आपको बढ़िया स्ट्रैटेजी बना के और तैयारी करना होगा, तभी जो है आप एक अपना सीट कंफर्म कर पाइएगा। तो इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि एसएससी जीडी की आप तैयारी कैसे करिएगा, क्या स्ट्रैटेजी आपकी रहनी चाहिए, बुक्स किस तरह की रहना चाहिए, पूरा फुल डिटेल में बात करेंगे। देखिए, एसएससी जीडी की तैयारी करने से पहले हम इसका एग्जाम पैटर्न और सिलेबस के बारे में समझ लेते हैं। आपको इसमें जो है 80 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, 60 मिनट का आपका जो है एग्जामिनेशन होता है, टोटल आपका 80 क्वेश्चंस रहते हैं 120 नंबर का, मतलब कि एक क्वेश्चन पे आपको जो है दो नंबर मिलने वाला है। आपके 20 क्वेश्चन रीजनिंग से रहते हैं, 20 क्वेश्चन मैथ से रहते हैं, 20 क्वेश्चन जीके जीएस से रहते हैं और 20 क्वेश्चन जो है इंग्लिश या हिंदी से रहते हैं। आप कोई भी एक चूज कर सकते हो। आपकी फाइनल मेरिट जो है आपके रिटर्न पे ही बनती है। फिजिकल आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है, मेडिकल भी क्वालिफाइंग नेचर का होता है। जो आपकी फाइनल मेरिट बनती है आपके रिटर्न पे ही बनती है। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप मार्क्स लाइएगा उतना पॉसिबिलिटी रहता है आपका रिजल्ट बनने का। देखिए, यदि आप सिलेक्शन चाहते हैं एसएससी जीडी में, तो यदि आप मुख्यतः तीन सब्जेक्ट पे फोकस करिएगा आपका काम हो जाएगा। जैसे कि अगर आप रीजनिंग, मैथ और हिंदी, इन तीन सब्जेक्ट्स पे आप कमांड कर लेते हो तो आपका जो है काम बिल्कुल हो जाएगा। यहीं से जो है आप पचपन लगभग क्वेश्चन सही कर दोगे। 50 से 55 क्वेश्चन अगर यहाँ पे आपका सही हो जाता है तो आपकी रिजल्ट होने की पूरी पूरी संभावना बन जाती है। क्योंकि आपको भी पता है कि जो जीके जीएस का सेक्शन होता है वो उस पर काम करना या थोड़ा सा वो आपके लिए टफ हो जाता है, किसी के लिए भी टफ हो जाता है, क्योंकि एसएससी जीडी 20 क्वेश्चन ही रहेगा लेकिन उसके लिए इतना सारा बुक्स पढ़ना पड़ेगा। तो ये तीन सब्जेक्ट जो है आपको लिमिटेड है, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया और हिंदी हो गया। अगर इस तीन सब्जेक्ट से आप अगर 50 के आसपास क्वेश्चन सही कर देते हैं तो आपकी रिजल्ट होने की पूरी पूरी संभावना बन जाती है। तो मुख्यतः इस तीन सब्जेक्ट्स पे आपको कमांड करना है। अब देखिए बुक्स के बारे में बात कर ले तो देखिए मैथ के लिए बात करें तो मैथ के लिए जो है आप सागिर अहमद का अंक गणित ले सकते हो। मैथ बेसिक ही पूछता है, कोई एडवांस नहीं पूछता है। भले आपको एसएससी के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है लेकिन टेंथ लेवल की वैकेंसी है तो क्वेश्चन का लेवल भी वही रहता है। तो प्रैक्टिस के लिए सागिर अहमद का मैथ ले सकते हो। उसके बाद हिंदी के लिए जो है आप लूसेंट ले सकते हो या किरण पब्लिकेशन का भी बुक आ रहा है वो भी ले सकते हो हिंदी के लिए, या हिंदी व्याकरण का एक पतली सी बुक आती है वो भी ले सकते हो, ठीक है। और उसके बाद जीके जीएस की बात करें तो जीके जीएस के लिए जो है आप सामान्य ज्ञान करके किरण का आता है इसको ले सकते हो, लूसेंट से आप पढ़ सकते हो, ठीक। अब रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग के लिए तो मैं नहीं कहूँगा कि आप कोई बुक पढ़ो, रीजनिंग का आप चाहे तो किसी भी पब्लिकेशन का बुक ले सकते हो, लेकिन रीजनिंग जो है आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जो आप चेकआउट करोगे उसी से जो है आपका काम बन जाएगा। तो रीजनिंग के लिए जनरली आपको किसी बुक की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए, आपके जो है प्रैक्टिस सेट से ही काम बन जाता है। तो बुक्स के बारे में आपका हो गया। अब देखिए आपको मुख्यतः कहाँ पे ध्यान देना है। सबसे ज्यादा आपको समय देना है मॉक टेस्ट पे। रोज एक दो मॉक टेस्ट लगाइए। जैसे कि आपके पास चार मंथ समय है, तो बारह, एक सौ बीस दिन आपके पास समय है, तो लगभग कम से कम आप जो है 240 मॉक टेस्ट लगाइए। मतलब रोज दो मॉक टेस्ट लगाइए, आपको ऑनलाइन ऑफलाइन आप जो है डेली दो मॉक टेस्ट लगाइए। ये जो मॉक टेस्ट होता है समझ लो कि विटामिन्स का काम करता है। जैसे कि शरीर में आपके विटामिन्स वगैरह कमी हो जाता है, अब जो है आपके पास बी ट्वेल्व भी कमी हो गई, विटामिन डी भी कमी हो गई, विटामिन के भी कमी हो गई, ये सारे विटामिन कम हो गई, तो मल्टी विटामिन आप खाते हो ना, उसी तरह से समझ लो कि ये विटामिन्स का काम करता है। अगर आप डेली दो मॉक टेस्ट लगाते हो तो कहीं ना कहीं आपकी 50% तैयारी यहीं से हो जाएगी। तो मॉक टेस्ट पे विशेष करके ध्यान देना है। उसके बाद से जो है आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर जो आता है उसको सॉल्व करना है। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर आपको ऑनलाइन भी देखने को मिल जाएगा या प्रैक्टिस सेट खरीदिएगा उसमें भी देखने को मिल जाएगा। फिर लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित आपको तो है मॉक टेस्ट मारवे करिएगा, फिर ऑफलाइन भी आप बुक ले सकते हो। मतलब रोज आपको दो मॉक टेस्ट मारना ही मारना है। ठीक, आपका क्या होगा कि रीजनिंग बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद मैथ का भी मोस्टली जो है आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। साथ साथ जो है आपको विशेष करके कहाँ ध्यान देना होगा, जीके जीएस। जीके जीएस के लिए जो है आपको एक्सटर्नल बुक वगैरह की आवश्यकता पड़ सकती है, नहीं तो हिंदी भी बहुत एक समझ लो कि बहुत ईजी पूछता है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, आपको यही सब चीज़ें देखने को मिलती है। विलोम शब्द और समानार्थक शब्द, अनेक शब्दों के एक शब्द, मुहावरे वगैरह यही हिंदी में देखने को मिलते हैं। तो कोई ज़्यादा आपको सिलेबस इसका वास्ट नहीं है, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन पूछता है। तो ज़्यादा इस पर उतना भी ये नहीं है कि आप पूरा हिंदी को चाट रहे हो, बस बेसिक सा क्वेश्चन पूछता है। तो वहीं जब आप मॉक टेस्ट लगाओगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको जो है इसका लेवल क्या है। ये आप लोग क्या करिए कि मैथ के लिए अगर आप किसी टीचर के पास पढ़ते हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि टीचर के पास पढ़िएगा तो आपको सही गाइडलाइन और सही ट्रिक्स वगैरह बताएगा, क्योंकि मैथ में आपको जो है टेक्निक वगैरह की आवश्यकता पड़ती है कहीं ना कहीं। तो मैथ के लिए आप, मैं रिकमेंड करूंगा कि आप किसी टीचर के पास पकड़ लीजिए, ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं भी क्लास करिए, अच्छे से करिए, ताकि किसी अदर भी वैकेंसी की आप तैयारी कर रहे हैं तो उसमें ये काम आए। ठीक, मैथ एक बार पढ़ने की जरूरत होती है, अगर एक बार आप बढ़िया से मैथ पढ़ लीजिएगा फिर उसके बाद से आप सेल्फ स्टडी से भी जो है आप अपना काम कर लीजिएगा। लेकिन वहीं अगर एक बार भी आप मैथ नहीं पढ़े हैं तो वहीं प्रॉब्लम आ जाता है। तो मैथ भी आपका कंप्लीट हो जाएगा, फिर से रीजनिंग और हिंदी भी कंप्लीट हो जाएगा, और बची जी के जी एस। तो जी के जी एस के लिए जो है आप मॉक टेस्ट वगैरह लगा रहे हैं, उससे भी आपका काम होगा। और साथ साथ आप जो है लूसेंट वगैरह और सामान्य ज्ञान किरण पब्लिकेशन वगैरह का पढ़ रहे हैं, उससे आपका काम हो जाएगा। आपको ज़्यादा SSC GD के लिए पढ़ने की जरूरत नहीं है, बेसिक नॉर्मल चीज़ पढ़िएगा तब भी जो है आपका काम हो जाने वाला है। देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट होता क्या है कि बहुत लड़के ऐसे होते हैं जो सेल्फ स्टडी करते हैं, नोट्स भी बनाते हैं, टीचर के पास भी पढ़ते हैं, लेकिन उनको ये समझ में नहीं आता है कि नोट्स वगैरह को पढ़ना कैसे है। तो देखिए, जो भी आप नोट्स बना रहे हैं, जैसे कि कोई टीचर आपको पढ़ा रहा है तो उसका आप नोट्स बना रहे हैं, फिर आप खुद पढ़ रहे हैं उसका भी नोट्स बना रहे हैं, तो इसको रिवाइज करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो जो आप दिन भर पढ़ रहे हैं उसको कोशिश करिए कि शाम को हम रिवाइज कर लें, या आप दो दिन में एक दिन समय रख दीजिए जिस दिन आप सिर्फ रिवाइज करिए। तो इस तरह से जो है रिवाइज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। देखे होइएगा कि बहुत लड़के ऐसे होते हैं जो बोलते हैं कि हम एसएससी जीडी की तैयारी नहीं करेंगे, हम सिपाही की तैयारी नहीं करेंगे। तो ऐसा नहीं है दोस्त, अगर आप दरोगा की तैयारी कर रहे हो, दरोगा की वैकेंसी एट हैंड नहीं है, तो आप क्यों नहीं तैयारी करोगे, आप क्यों नहीं पार्टिसिपेट करोगे? आपको भी पता होना चाहिए कि किसी भी पद पर रह के आप जो है कहीं भी जा सकते हो। आप लोग देखे होंगे बहुत सारे न्यूज़ वगैरह देखने को मिल रहे होंगे कि ग्रुप डी कर्मचारी जो है सीपीओ निकाल लिया, उसके बाद से यूपीएससी तक के एग्जाम को निकाल लिया। सिपाही भी जो है आपको जब भी यूपीएससी, बीपीएससी या स्टेट पीसीएस का रिजल्ट आता होगा तब आप तो आपको जो है इस तरह से तमाम सारे न्यूज़ सुनने में मिलते होंगे। नौकरी करता था, फोर्थ क्लास कर्मचारी था, थर्ड क्लास कर्मचारी था और जो है अभी यूपीएससी, बीपीएससी जैसे एग्जाम को निकाल लिया। तो आप जो है पहले जो आपके सिर पे जो बेरोजगारी का धब्बा है पहले उसको दूर करने की कोशिश करिए। ये बस यही उपाय है कि जो भी आपको अपॉर्चुनिटी मिल रहा है उसको दबोचने का कोशिश करिए, उसको निकालने का कोशिश करिए, ये ना कि अनदेखा कर दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई भी एक वैकेंसी आती है तो पहले तो वैकेंसी आने में साल दो साल लग जाता है, फिर वैकेंसी आती है तो दो साल चार साल लग जाता है। तो चार साल तक आपके समय और आपकी परिस्थिति एक जैसा नहीं रहेगी। तो इसलिए दिमाग का इस्तेमाल करिए और एक वैकेंसी को कंप्लीट होने में कहीं ना कहीं तीन से चार साल लग जाता है आने और कंप्लीट होने में, तो आपका एज जो है रुका नहीं रहेगा। तो इसलिए समय पे जो है अगर आप नौकरी वगैरह ले लेंगे तो जो है आपके ऊपर प्रेशर भी नहीं पड़ेगा, नहीं तो पता चले किसी बड़े नौकरी और ओहदे की तैयारी के चक्कर में आप एक छोटा नौकरी भी नहीं ले पाए। तो इस बात को ध्यान रखना है। कोई भी नौकरी छोटी बड़ी नहीं हुआ है आज के डेट में, हर जगह आपको ग्रेजुएट पीएचडी लोग पहुंच रहे हैं। बस किसी के पास समय का भाव है, किसी के पास अपॉर्चुनिटी का भाव है। जिसको जिस तरह से अपॉर्चुनिटी समय मिल रहा है, अपना समय दे रहा है, वहाँ वो जगह पे पहुँच जा रहा है। तो धैर्य रखना है और जो भी अपॉर्चुनिटी मिल रहा है उसको बिल्कुल जाने नहीं देना है। कोई भी क्वेश्चन क्यूरी होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, साथ साथ इंस्टाग्राम पे आके मैसेज भी कर सकते हो।